ठीक है, तो अब चलते हैं अपने थर्ड एक्शन की तरफ। दो हो गए हमारे पास। ठीक है, तो देखो कैस्केड वाला हो गया। अब देखो नेक्स्ट है हमारे पास सेट नल। अब देखो ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा यूज भी होता है ये सॉफ्टवेयर कंपनीज में। देखो सेट नल के बारे में क्या कह रहा है, If a user tries to delete or update statement that will affect rows in the foreign key table, then those values will be set to null when the primary key record is deleted or updated in the primary key table. ठीक है भाई, देखो इस केस में क्या होगा, अगर आप प्राइमरी की वाले टेबल के अंदर कोई भी डेटा अपडेट करते हो या डिलीट करते हो तो उससे रिलेटेड जो भी डेटा हमारे foreign key टेबल में होगा वो नल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं फोर कस्टमर आईडी का डेटा डिलीट करता हूं, ठीक है, तो जब डिलीट करूंगा तो फोर कस्टमर आईडी से रिलेटेड जितने भी foreign key के अंदर रिकॉर्ड्स थे वो सारे के सारे नल हो जाएंगे, मतलब उनकी आईडीज क्या सेट हो जाएगी, नल सेट हो जाएगी। ठीक है, फिर देखो second point, the important thing that we need to keep in mind that the foreign key columns affected must allow null values. मतलब देखो जब भी आप foreign key के साथ ये वाला सेट नल वाला अगर आप एक्शन परफॉर्म करते हो तो आपने मेक श्योर करना है कि आपका वो जो foreign key वाला कॉलम है वो नॉट नल नहीं होना चाहिए, मतलब वो नल वैल्यूज एक्सेप्ट करना चाहिए। ठीक है, देखो इसी को डायग्राम से समझाता हूँ। यहाँ पे देखो हमारे पास एक कस्टमर टेबल है, ठीक है, और यहाँ पे ये हमारे पास क्या है, foreign key वाला टेबल है, मतलब ऑर्डर टेबल है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास उस्मान है, ठीक है, जिसकी कस्टमर आईडी क्या है, फोर है। अगर मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ, ठीक है, तो जैसे ही अगर मैं इसको डिलीट करूंगा तो ये जो हमारा ऑर्डर टेबल है इसके अंदर देखो जहां जहां आपके पास फोर कस्टमर आईडी है वो क्या सेट हो जाएगी, नल सेट हो जाएगी। उस्मान ने दो ऑर्डर्स प्लेस किए थे ना, एक हार्ड डिस्क और मॉनिटर, तो देखो वहां पे क्या सेट हो गया, नल। नल कब सेट होगा, डिलीट करने पर या अपडेट करने पर, जब आप अपनी foreign key के साथ ये सेट नल वाला एक्शन परफॉर्म करोगे। और, और अगर मैं यहाँ पे देखो कोई भी आईडी अपडेट करता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं ये जो अनस की आईडी है ये थ्री से एट कर देता हूँ, तो उस केस में भी जहां जहां थ्री आईडी है, कस्टमर आईडी है, वो क्या हो जाएगी, नल हो जाएगी। ठीक है, अब इसका प्रैक्टिकल मैं आपको करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देखो अब सबसे पहले मुझे दोबारा ये डिलीट करने हैं दोनों टेबल्स। ठीक है, एग्जीक्यूट करते हैं। ठीक है, और कस्टमर टेबल को भी मैं ड्रॉप करता हूं। अच्छा देखो अभी मैं टेबल्स को ड्रॉप करने के बाद दोबारा से क्या कर रहा हूं, टेबल क्रिएट करते वक्त मैं foreign key लगा रहा हूं। ठीक है, लेकिन अभी इस लेक्चर के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आप अल्टर करते वक्त भी, मतलब अल्टर से भी आप क्या कर सकते हो, ये काम कर सकते हो। मतलब आप अल्टर करके foreign key को पहले ड्रॉप करो और दोबारा अल्टर करके क्या कर दो, foreign key को किसी भी एक्शन के साथ ऐड कर दो। ठीक है, तो देखो अब यहाँ पे चलते हैं। अब मैं दोबारा ये टेबल क्रिएट करता हूँ, पहले सबसे पहले कस्टमर वाला, ठीक है, एग्जीक्यूट करते हैं, बन गया टेबल, इसके अंदर रोज इंसर्ट कर देते हैं, इसको भी एग्जीक्यूट करते हैं, फिर नीचे आ जाओ। अब ये देखो, अब ये जो हमारे पास ऑर्डर वाला टेबल है ना, इसके अंदर मैं क्या करूंगा, देखो अब यहाँ पे मुझे डेटा चेंज करना है। ठीक है, अब यहाँ पे मैं कह रहा हूँ ऑन डिलीट पे कैस्केड नहीं बल्कि क्या सेट हो जाए, सेट नल।
और ऑन अपडेट पे भी क्या सेट हो जाए, सेट नल, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आके इस टेबल को सिलेक्ट करता हूँ और एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। एग्जीक्यूट हो गया और इसके अंदर जो रोज हैं वो भी मैं इंसर्ट कर देता हूँ। एग्जीक्यूट करते हैं तो देखो ये पांच रोज यहाँ पे इंसर्ट हो गई। इसका मैं डेटा आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये देखो ये दोबारा से वो सारा डेटा यहाँ पे आ चुका है। सही, ये आपके पास कस्टमर है और ये नीचे आपके पास ऑर्डर टेबल है, ठीक है। तो देखो अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे मैं डिलीट करता हूँ, ठीक है। अब मैं डिलीट कौन सी कर रहा हूँ यहाँ पे, कस्टमर आईडी अनस वाली, जिसकी कस्टमर आईडी है टू, इसको मैं डिलीट करता हूँ तो आप रिजल्ट देखना, ठीक है। मैं इसको डिलीट करता हूँ और जैसे एग्जीक्यूट करूंगा देखो वन रो अफेक्टेड। और अब अगर आपको मैं ये दोनों रिकॉर्ड्स दिखाऊं दोनों टेबल के, सिलेक्ट करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, तो अब यहाँ पे देखो ये जो कस्टमर टेबल है इसमें से अनस डिलीट हो चुका है। और अगर आप यहाँ पे अनस वाले ऑर्डर्स देखो, अनस ने दो ऑर्डर किए थे तो उन पे उनकी कस्टमर आईडी क्या सेट हो चुकी है, नल सेट हो चुकी है, ठीक है। तो एक ये पॉइंट आपने याद रखना है। फिर देखो ये तो डिलीट वाला था, अब अगर मैं अपडेट करूं, देखो अब अपडेट करते वक्त मैं क्या कह रहा हूं, जो कस्टमर आईडी है, कस्टमर आईडी क्या है, वन है, उस कस्टमर की आईडी आप वन से हटा के क्या सेट कर दो, सेवन सेट कर दो, ठीक है। तो वन देखो, वन पे कौन है यहाँ पे, अली है, ठीक है। और अली ने यहाँ पे क्या ऑर्डर किया हुआ है, रैम ऑर्डर किया हुआ है, ठीक है। तो अब अगर मैं ये अपडेट वाली क्यूरी सेलेक्ट करता हूँ और इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो देखो वन रो अफेक्टेड। और अब अगर मैं आपको इसका दोनों का रिकॉर्ड दिखाऊं, एग्जीक्यूट करते हैं, तो अब यहाँ पे देखो अली की आईडी क्या हो चुकी है, अपडेट होके सेवन हो चुकी है, लेकिन अली ने जो ऑर्डर प्लेस किया था कौन सा, रैम वाला, वहां पे क्या सेट हो चुका है, नल सेट हो चुका है। मतलब अपडेट करो या डिलीट करो, दोनों के केसेस में आपका जो चाइल्ड टेबल है, foreign key वाला टेबल है, वहां पे क्या सेट हो जाएगा, उसकी कस्टमर आईडी में नल सेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा थर्ड कंस्ट्रेंट। अब चलते हैं अपने लास्ट कंस्ट्रेंट के ऊपर और उसका नाम है आपके पास सेट डिफॉल्ट, ठीक है। अब देखो सेट डिफॉल्ट के बारे में क्या कह रहा है, if a delete और update statement affect rows in a foreign key table then all rows containing those foreign keys are set to the default value. मतलब अगर आप अपने पेरेंट टेबल के अंदर कोई भी डिलीट या अपडेट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करते हो तो उसका इफेक्ट foreign key वाले टेबल में क्या होगा कि foreign key वाले टेबल में जो डिफॉल्ट वैल्यू आपने सेट की होगी वही उन कस्टमर आईडी में सेट हो जाएगी। भाई देखो डिफॉल्ट वैल्यू का मतलब, देखो डिफॉल्ट हम किसी भी कॉलम पे कैसे लगाते हैं, डिफॉल्ट का कंस्ट्रेंट यूज करके, मतलब एक अलग से कंस्ट्रेंट आता है जिसका नाम है डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट, ठीक है। तो वो डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट अगर उस कॉलम पे लगा हुआ होगा तभी ये सेट डिफॉल्ट वाला एक्शन परफॉर्म होगा, ठीक है। तो अगर किसी को डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट के बारे में नहीं पता तो उसकी वीडियो हमारे sql server की प्लेलिस्ट में मौजूद है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि जब तक आप वो नहीं समझोगे तब तक आप इस एक्शन को भी परफॉर्म नहीं कर पाओगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है, all foreign key columns in the related table must have default constraint defined on them। देखो वही बात कर रहा है जो मैंने अभी आपको बताया, मतलब जो आपका foreign key कॉलम है उसके अंदर आपको डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट लाजमी लगाना है, तभी ये एक्शन परफॉर्म होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इसको डायग्राम से समझाऊं, जिस तरह यहाँ पे देखो हमारे पास ये कस्टमर का टेबल है और इसके अंदर अगर मैं ये देखो उस्मान की जो कस्टमर आईडी है 4 है, इसको डिलीट करता हूं या अपडेट करता हूं, ठीक है, अगर सपोज करो मैं इसे डिलीट करता हूं तो देखो ऑर्डर टेबल के अंदर 4 कस्टमर आईडी से जो भी रिकॉर्ड्स हैं उनकी कस्टमर आईडी क्या हो गई, 0 हो गई। 0 क्यों हो गई? क्योंकि ये जो कस्टमर आईडी वाला कॉलम है ना जिसपे foreign key लगी हुई है, इसके ऊपर मैंने डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट भी लगाया हुआ है। और डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट क्या है, जो कि डिफॉल्ट वैल्यू सेट करवाता है, और डिफॉल्ट वैल्यू मैंने क्या सेट करवाई हुई थी, 0। तो उससे क्या हुआ, जैसे ही मैंने ये 4 रिकॉर्ड डिलीट किया या अपडेट किया तो उसकी कस्टमर आईडी क्या सेट हो गई, जो मैंने डिफॉल्ट वैल्यू दी थी 0। लेकिन देखो एक बात आपने हमेशा याद रखनी है, ये जो 0 कस्टमर आईडी आपने दी है ना, वो 0 कस्टमर आईडी वाली रो आपके प्राइमरी की टेबल में भी होनी चाहिए। ठीक है, मतलब दो काम आपने करने हैं, मतलब जब आप दो काम करोगे, दो स्टेप करोगे, तभी आप सेट डिफॉल्ट को इंप्लीमेंट कर पाओगे। ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे देखो सबसे पहले ये जो हमारे पास टेबल्स है मैं इनको डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, क्योंकि मुझे इनके लिए बिल्कुल एक नया टेबल बनाना है। पहले ऑर्डर टेबल डिलीट करते हैं और फिर उसके बाद ये कस्टमर टेबल डिलीट करते हैं। ठीक है, और अब आ जाओ, अब ये दोनों टेबल्स दोबारा से हम क्रिएट करते हैं। सबसे पहले कस्टमर टेबल, इसको सेलेक्ट करते हैं और इसी के साथ साथ रोज भी हम इंसर्ट कर देते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, फिर नीचे आते हैं। अब देखो ये जो हमारे पास ऑर्डर वाला टेबल है, ठीक है, इसके अंदर मुझे अब थोड़ी सी चेंजिंग करनी है। वो चेंजिंग क्या करनी है, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे कहता हूँ सेट डिफॉल्ट, ठीक है, ऑन डिलीट पे भी सेट डिफॉल्ट और ऑन अपडेट पे भी सेट डिफॉल्ट। तो इसको मैं यहाँ पे आके एग्जीक्यूट करता हूँ, सिलेक्ट करते हैं इसको, एग्जीक्यूट करते हैं। ठीक है, तो ये टेबल भी बन गया और इसके अंदर मैं ये जो रोज हैं इनको भी इंसर्ट कर देता हूँ। ठीक है, तो अब आपको अगर मैं ये दोनों टेबल्स दिखाऊं, ठीक है, एग्जीक्यूट करते हैं इसको। ठीक है, तो यहाँ पे आप रिजल्ट देखो। ठीक है, अब देखो, अब मैं क्या चाह रहा हूँ, मैं यहाँ से जो भी कस्टमर आईडी डिलीट करता हूँ या अपडेट करता हूँ तो उससे रिलेटेड जो भी ऑर्डर है वो क्या हो जाए, उसकी कस्टमर आईडी 0 हो जाए। मतलब 0 से हमें ये पता चलेगा कि भाई कोई भी कस्टमर यहाँ पे मौजूद नहीं है, मतलब उसकी कस्टमर आईडी मौजूद नहीं है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये वाला जो कॉलम है हमारे ऑर्डर टेबल के अंदर सीआईडी, इसके ऊपर मुझे क्या लगाना पड़ेगा, डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट लगाना पड़ेगा। डिफॉल्ट हम किस तरह से लगाते हैं, यहाँ पे देखो अल्टर टेबल, और टेबल का नाम क्या है, टेबल का नाम है यहाँ पे ऑर्डर। ये टेबल हो गया, इसमें मैंने स्क्वायर ब्रैकेट क्यों लगाए हैं, क्योंकि अगर आप इसको इस तरह से लिखोगे तो ऑर्डर एक कीवर्ड है और कीवर्ड के नाम पे आप ये नहीं लगा सकते, तो उसको सेपरेट करने के लिए मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ये ऑर्डर लिख दिया। और अब मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, ऐड, ऐड का कीवर्ड और यहाँ पे डिफॉल्ट, ऐड के बाद डिफॉल्ट, और क्या वैल्यू सेट करना चाह रहा हूँ, जीरो सेट करना चाह रहा हूँ फॉर कौन से कॉलम के लिए, हमारे पास जो ऑर्डर का टेबल है इसके अंदर एक कॉलम है सीआईडी, इसके ऊपर मुझे क्या लगाना है, क्या डिफॉल्ट वैल्यू सेट करनी है, जीरो डिफॉल्ट वैल्यू सेट करनी है। ठीक है, तो अब इस लाइन को सिलेक्ट करते हैं और एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है। तो देखो ये तो पहला स्टेप हो गया। मैंने क्या बताया कि जब आप सेट डिफॉल्ट वाला एक्शन परफॉर्म करना चाहते हो तो आपको दो काम करने हैं। सबसे पहला काम क्या करना है, एक तो अपना ये जो ऑर्डर टेबल है, जो foreign key वाला टेबल है, उसके अंदर जो आपका foreign key वाला कॉलम है उस पर आपने डिफॉल्ट वैल्यू सेट करनी है। अब डिफॉल्ट वैल्यू कोई भी हो सकती है, मैंने यहाँ पे जीरो सेट कर दी। लेकिन देखो ये जो जीरो कस्टमर आईडी है ये हमारे कस्टमर टेबल के अंदर तो मौजूद ही नहीं है। मतलब अगर आप यहाँ पे देखो, आपको कस्टमर टेबल दिखाऊं, ठीक है, तो देखो हमारी जो कस्टमर टेबल है इसमें जीरो आईडी पे तो कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। तो जब मैं डेटा डिलीट करूंगा तो foreign key वाले टेबल में जीरो कैसे आएगा, ठीक है। तो उसके लिए मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मुझे अपने कस्टमर टेबल के अंदर एक जीरो आईडी वाली रो भी इंसर्ट करनी पड़ेगी। किस तरह से, यहाँ पे देखो, यहाँ टॉप पे चलते हैं और देखो यहाँ पे ये जो एक रो है, ठीक है, ये वाली रो, पहली वाली रो, इसको मैं कॉपी करता हूँ और इसको ऊपर मैं पेस्ट करता हूँ यहाँ पे। और देखो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि आईडी है जीरो, ठीक है, और जीरो आईडी की वैल्यू क्या, मैं कहता हूँ कि भाई ये अननोन कस्टमर है, अननोन कस्टमर। और एड्रेस में, एड्रेस में यहाँ पे मैं कह देता हूँ फॉर एग्जांपल नो एड्रेस, ठीक है, और यहाँ पे जो इसकी लोकेशन है, ठीक है, सिटी है, उसको मैं कर देता हूँ फॉर एग्जांपल नो सिटी, ठीक है। मतलब अगर मैं कोई भी रिकॉर्ड अपने प्राइमरी की वाले टेबल से डिलीट करता हूं तो कस्टमर आईडी कौन सी सेट हो जाएगी, ये वाली सेट हो जाएगी जिसकी आईडी क्या है, जीरो, और यही मैंने अपने foreign key वाले टेबल में as a default value set करवाई है। तो इस रो को सिलेक्ट करता हूं और एग्जीक्यूट करता हूं, ठीक है, देखो एग्जीक्यूट हो गया। तो ये था हमारा दूसरा स्टेप। अब अगर मैं आपको अपने दोनों टेबल्स दिखाऊं, ठीक है, अब मैं आपको अपने दोनों टेबल्स यहाँ पे दिखाता हूँ, सिलेक्ट करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, तो अब यहाँ पे देखो, ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये जीरो आईडी भी आ चुकी है। इसका मतलब अगर मैं वन से लेके फोर तक की कोई भी कस्टमर आईडी डिलीट करता हूं तो हमारे जो चाइल्ड टेबल है, जो foreign key वाला टेबल है, उसमें जो भी वो कस्टमर होगा उसकी जगह डिफॉल्ट वैल्यू क्या सेट हो जाएगी, जीरो सेट हो जाएगी, ठीक है। मतलब देखो ये भी सेट नल की तरह ही है, लेकिन हम नल के बजाय यहाँ पे कोई डिफॉल्ट वैल्यू सेट करवाना चाह रहे हैं जो प्राइमरी की के अंदर भी मौजूद है। तो ये वाला काम भी आप यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हो। तो आप देखो अब मैं यहाँ पे आता हूँ और अब मैं यहाँ पे डिलीट करता हूँ ये, ठीक है। मैं कौन सी कस्टमर आईडी डिलीट कर रहा हूँ, टू। टू कौन है, अनस वाली हमारे पास कस्टमर है, तो अनस से रिलेटेड दो रिकॉर्ड्स हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या वैल्यू सेट हो जाएगी, डिफॉल्ट वैल्यू जीरो सेट हो जाएगी। तो देखो अब मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, एग्जीक्यूट करते हैं, तो यहाँ पे देखो वन रो अफेक्टेड। और अब अगर मैं आपको ये दोनों टेबल्स दिखाऊं, इसको सिलेक्ट करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, तो यहाँ पे देखो वो जो अनस वाला रिकॉर्ड था वो यहाँ से डिलीट हो चुका है, ठीक है, कस्टमर के टेबल से। और जैसे ही डिलीट हुआ तो यहाँ पे देखो वो जो अनस के आपके पास प्रोडक्ट्स थे, ऑर्डर्स थे, उनकी कस्टमर आईडी क्या हो चुकी है, जीरो हो चुकी है, ठीक है। और जीरो क्या आती है, डिफॉल्ट वैल्यू, ठीक है। और अब अगर मैं अपडेट करने की कोशिश करूं, मतलब यहाँ पे देखो ये जो वन है, वन कस्टमर पे कौन है, अली है, ठीक है। मैं कह रहा हूं कि भाई अली का जो आपके पास आईडी है ना वो मैं अपडेट करके सेवन करना चाह रहा हूं। तो जब मैं सेवन करूंगा तो यहाँ पे देखो ये जो अली का यहाँ पे रिकॉर्ड था ऑर्डर टेबल के अंदर, वहां पे डिफॉल्ट वैल्यू क्या सेट हो जाएगी, जीरो सेट हो जाएगी, ठीक है। तो इसको सेलेक्ट करता हूं और यहाँ पे आके एग्जीक्यूट करता हूं तो देखो वन रो अफेक्टेड। और अब अगर मैं आपको ये इसका रिकॉर्ड दिखाता हूं, सिलेक्ट करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं, तो यहाँ पे देखो अली का जो रिकॉर्ड था वो यहाँ पे क्या हो चुका है, उसकी कस्टमर आईडी सेवन हो चुकी है। और अली ने यहाँ पे जो ऑर्डर में रैम परचेज किया था तो देखो उसकी कस्टमर आईडी डिफॉल्ट वैल्यू क्या सेट हो चुकी है, जीरो सेट हो चुकी है, ठीक है। ठीक है, तो ये था हमारा चौथा और लास्ट एक्शन जो कि हमने foreign key के साथ इंप्लीमेंट किया, ठीक है। फिर यहाँ पे आते हैं अपनी स्लाइड्स के ऊपर। अब यहाँ पे देखो एक इंपॉर्टेंट नोट, बहुत ही ज्यादा एक इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, you can not add on delete cascade to an already existing constraint. मतलब मतलब जब हमने foreign key हम लगाते हैं तो उसमें बाय डिफॉल्ट नो एक्शन का कंस्ट्रेंट लगा हुआ होता है, तो अगर मुझे उसको ऑल्टर करना है तो मैं उसको ऑल्टर करके कोई दूसरा कंस्ट्रेंट नहीं लगा सकता। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखो you will have to drop and recreate the constraint. मतलब देखो कॉलम की बात नहीं हो रही, कंस्ट्रेंट को ड्रॉप करने की बात हो रही है और रिक्रिएट करने की बात हो रही है। मतलब जब हम foreign key लगाते हैं उसके साथ बाय डिफॉल्ट नो एक्शन वाला एक्शन लग जाता है, लेकिन अगर मुझे उसको अपडेट करके ऑल्टर करके अगर मुझे उसको कैस्केड करना है या सेट नल करना है या सेट डिफॉल्ट करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, वो जो कंस्ट्रेंट है, कॉलम नहीं कंस्ट्रेंट, उसको ड्रॉप करना पड़ेगा और फिर उसके बाद उसको रिक्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पे यही कह रहा है, the documentation shows that the modify constraint clause can only modify the state of the constraint. State of constraint का मतलब इनेबल या डिसेबल, मतलब अगर आप मॉडिफाई कंस्ट्रेंट को यूज करते हो ना तो उसको यूज करके आप अपने कंस्ट्रेंट को जस्ट इनेबल या डिसेबल ही कर सकते हो। इनेबल या डिसेबल का मतलब भाई देखो जब आप कंस्ट्रेंट लगाते हो बाय डिफॉल्ट वो इनेबल होता है, लेकिन अगर आप चाह रहे हो कि भाई थोड़ी देर के लिए वो अपना काम नहीं करे, काम करना बंद कर दे, तो आप मॉडिफाई कंस्ट्रेंट के साथ डिसेबल यूज करोगे तो आपका कंस्ट्रेंट डिसेबल हो जाता है, और इनेबल करोगे तो दोबारा इनेबल हो जाएगा। लेकिन देखो मैंने क्या बताया, आप अल्टर करके अपने कंस्ट्रेंट को ड्रॉप करो और उसके बाद रिक्रिएट करो। तो उसके लिए क्वेरी क्या होगी, यहाँ पे देखो, देखो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, alter table, table name, drop constraint और फिर कंस्ट्रेंट का नाम। कौन से कंस्ट्रेंट की बात कर रहा है, foreign key constraint की बात कर रहा है। और फर्स्ट टाइम मैंने क्या बताया था, जब foreign key constraint लगाते हो तो उसके साथ नो एक्शन लग जाता है। तो मैं कह रहा हूं वो जो नो एक्शन वाला कंस्ट्रेंट था ना उसको मैं ड्रॉप कर रहा हूं और उसके बाद मैं ये क्यूरी लगा रहा हूं। देखो ऑल्टर टेबल, टेबल का नाम और फिर ऐड कंस्ट्रेंट और फिर कंस्ट्रेंट का नाम आपके ऊपर है, कुछ भी रख दो। और फिर आपका ये जो foreign key वाला टेबल है उसके कौन से कॉलम पे आप foreign key लगाना चाह रहे हो वो यहाँ पे स्पेसिफाई करनी है। और फिर रेफरेंसेस, प्राइमरी की वाला टेबल कौन सा है उसका नाम यहाँ पे आएगा और प्राइमरी वाले कॉलम का नाम यहाँ पे आएगा। और फिर एंड में आप बताओगे कि भाई आपको ऑन डिलीट पे कैस्केड लगाना है और ऑन अपडेट पे नो एक्शन। मतलब आप डिफरेंट भी स्पेसिफाई कर सकते हो कि ऑन डिलीट पे फॉर एग्जांपल कैस्केड हो जाए और ऑन अपडेट पे नो एक्शन हो जाए। तो आप जरूरी नहीं है कि आप सेम लगाओ, ऑन डिलीट पे भी सेम हो, ऑन अपडेट पे भी सेम हो, आप डिफरेंट भी लगा सकते हो। ऑन डिलीट पे डिफरेंट हो सकता है और ऑन अपडेट पे भी डिफरेंट हो सकता है। तो मैं क्या कर रहा था, मैं तो हर दफा ये जो कंस्ट्रेंट ऐड कर रहा था वो create table करते वक्त ऐड कर रहा था, लेकिन आप ये वाली क्यूरी भी यूज करके उसको ड्रॉप और रिक्रिएट कर सकते हो, किसको, अपने कंस्ट्रेंट को। और देखो ये जो कंस्ट्रेंट का नेम है ये आपको कहां से मिलेगा ये मैं आपको बता देता हूं। देखो ये जो मेरा टेबल है, ठीक है, ये मैंने कहां पे बनाया, अपने प्रैक्टिस के डेटाबेस में, इसमें टेबल्स है, टेबल्स को मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ, इसको एक्सपेंड करो, ठीक है। और यहाँ पे जो मेरे पास दो टेबल्स हैं वो है कस्टमर टेबल और ऑर्डर टेबल। ऑर्डर टेबल पे मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, देखो मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ और कंस्ट्रेंट्स पे यहाँ पे जाके देखो, ये देखो ये डिफॉल्ट लगा हुआ है, और अगर आप कीज को एक्सपेंड करो तो देखो प्राइमरी की और foreign key, ठीक है। तो जिस foreign key को आप यहाँ पे डिलीट करना चाह रहे हो, ड्रॉप करना चाह रहे हो, उसको यहां से देखो आप यहां से ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो, उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा और इसके ऊपर अल्टर ड्रॉप की स्टेटमेंट आप अप्लाई कर सकते हो, तो उससे क्या होगा, ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो एक इसका ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये था आज का हमारा lecture cascading referential integrity constraints. उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर मेरा समझ में आया है, वीडियो पसंद आई है, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।